हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Vi Filmy पर। फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक काफ़ी हटके और फैमिली के साथ एंजॉय कर सके ऐसा रहने वाला है, क्योंकि आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ टॉप थ्री साउथ की कुछ ऐसी फिल्में जिनमें आपको ड्रामा, इमोशंस के साथ साथ एंड तक बांध कर रखने वाला थ्रिलर भी देखने को मिलेगा। ये सभी मूवीज हिंदी डब में इजीली अवेलेबल हैं ताकि आप इन्हें वीकेंड पर अपनी फैमिली के साथ अच्छे से एंजॉय कर सकें। ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, हमारी लिस्ट में सबसे पहले नंबर थ्री पर आती है साल 2014 में रिलीज हुई एक ज़बरदस्त south drama action thriller movie Yuddham. ये एक तेलुगु लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को आईएमडीबी की तरफ से 5.3 आउट ऑफ 10 की डिसेंट रेटिंग्स मिली हैं और 58% गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। मूवी की कास्ट में हमें नजर आते हैं यामी गौतम, तरुण कुमार, श्रीहरि और आशीष विद्यार्थी जैसे और भी कई सारे एक्टर्स। अब बात करें मूवी की कहानी के बारे में तो कहानी में ऋषि नाम के एक लड़के को दिखाया गया है जो मधु नाम की एक लड़की से प्यार करता है। मधु एक बड़े गैंगस्टर शंकर अन्ना की बेटी है। शंकर अन्ना की एक और गुट से ओल्ड एज होम की जमीन को हथियाने का मामला चल रहा होता है, जिस करके शंकर अन्ना और नागी नेडू के बीच दुश्मनी और भी ज्यादा बढ़ जाती है। अब आगे कहानी में ये दिखाया जाता है कि ऋषि का भाई अमेरिका से लौटकर आया है और वो भी मधु से प्यार करने लगता है। क्या ऋषि अपने भाई की खातिर अपने प्यार को कुर्बान होने देगा और शंकर अन्ना और नागी नेडू के बीच दुश्मनी क्या मोड़ लेती है, ये सब आपको इस मूवी में काफी थ्रिलर तरीके से देखने को मिलेगा। काफी अच्छी मूवी है जिसे आप एक बार जरूर एंजॉय कर सकते हैं। ये मूवी प्राइम वीडियो पर हिंदी डब में अवेलेबल है। मूवी आप जरूर पसंद करेंगे। फ्रेंड्स, हमारे चैनल Vi Filmy को आप इतना प्यार और सपोर्ट देते हैं उसके लिए thanks. और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। नेक्स्ट फ्रेंड्स, हमारी लिस्ट में नंबर टू पर आती है साल 2015 में रिलीज हुई एक काफी बेहतरीन south drama comedy thriller movie Pasanga two. ये एक तमिल लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को आईएमडीबी की तरफ से 7.3 आउट ऑफ 10 की अमेजिंग रेटिंग्स मिली हैं और 91% गूगल यूजर्स द्वारा फिल्म को लाइक किया गया है। मूवी में लीड रोल निभाते हमें नजर आते हैं सूर्या, अमला पॉल, कार्तिक कुमार और वैष्णवी जैसे और भी कई सारे बेहतरीन एक्टर्स। मूवी की कहानी के बारे में बात की जाए तो कहानी में दो बहुत ही शैतान और हरदम मस्ती करने वाले बच्चों को दिखाया गया है जिनका नाम केविन और नैना है। उनके माता-पिता और स्कूल के टीचर उनसे काफी परेशान हैं और उनके बोर्डिंग स्कूल में एडमिशन कराने पर काफी उत्सुक हैं। फाइनली डॉक्टर्स की सलाह लेकर वो दोनों बच्चों को बोर्डिंग स्कूल में डाल देते हैं।
बोर्डिंग स्कूल का एक टीचर और उसकी पत्नी फाइनली बच्चों की प्रॉब्लम को अच्छे से समझते हैं और उनके पेरेंट्स को इस तरह की प्रॉब्लम से परिचित करते हैं। दोनों बच्चों के पेरेंट्स को भी ये पता चलता है कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किसी डॉक्टर या साइकोलॉजिस्ट के पास नहीं, बल्कि उनके अपने पास है। बहुत ही कमाल की मूवी है फ्रेंड्स, जो इमोशनली आपसे काफी कनेक्ट हो जाएगी और आप इस मूवी को बार-बार देखना भी पसंद करेंगे। फ्रेंड्स, इस मूवी की कहानी हिंदी मूवी तारे ज़मीं पर से काफी मिलती-जुलती है, तो इस मूवी को हरगिज भी मिस मत कीजिए और जल्द से जल्द इसे अपनी फैमिली के साथ प्राइम वीडियो पर एंजॉय कर लीजिए। और अब फ्रेंड्स फाइनली हमारी लिस्ट में नंबर वन मूवी है साल 2021 में रिलीज हुई एक do not miss family entertainer south drama thriller movie Home. ये एक मलयालम लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को IMDb की तरफ से 8.8 आउट ऑफ 10 की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेटिंग्स मिली हैं और 92% गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। मूवी में अपनी शानदार एक्टिंग के साथ हमें नजर आते हैं दीपा थॉमस, श्रीनाथ भासी, विजय बाबू और मंजू पिल्लई जैसे और भी कई सारे टैलेंटेड एक्टर्स। अब बात करें मूवी की बेसिक स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी आजकल की ज्यादातर फैमिलीज में जो हो रहा है उसे दर्शाती है। दरअसल कहानी ओलिवर ट्विस्ट नाम के एक आदमी के इर्द गिर्द घूमती है जो लगातार अपने बेटे एंथनी के करीब जाने की कोशिश करता है। एंथनी एक फिल्म निर्माता है जिसे नैनोफोबिया नाम की एक बीमारी है जिसमें उसे अपने फोन गुम हो जाने का और टेक्नोलॉजी में पीछे रह जाने का खतरा रहता है। एंथनी अपने पिता की भावनाओं को नहीं समझता और टेक्निकली बैकवर्ड होने का ताना देता रहता है। घर में टेंशन का माहौल होने से और उसकी बीमारी की वजह से उसके करियर में भी समस्या आने लगती है। अब आगे कहानी में क्या होता है, एंथनी को अपने पिता और परिवार की कीमत का एहसास कैसे होता है, ये सब आपको इस मूवी में देखने को मिलेगा। एक और काफी जबरदस्त इमोशनली कनेक्ट करने वाली मूवी है जिसे आप जरूर फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपसे ये मूवी मिस हो गई है तो आप इसे प्राइम वीडियो पर हिंदी डब में देख सकते हैं। जरूर देखिए, मूवी आपको हद से ज्यादा पसंद आने वाली है। मिलते हैं एक और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।